मैं तो उस film बनाने वालों से सिर्व इतना जानना चाहता हूं क्या ये documentary है या क्या ये commercial film है अगर ये documentary है तो फिर हम मान के चलेंगे कि इसमें जो आपने दिखाया सही दिखाया है लेकिन film बनाने वाले भी कहते हैं कि it is based on reality but it is not a documentary उसमें तरह तरह के जूट दिखाए गए हैं बिलखसूस उस वक्त की हकूमत के बारे में हकीकत ये है कि जब ये वाकिये हुए जब कश्मीरी पंडित यहां से निकल गए उस वक्त फारुक अब्दुल्ला वजीरियाला नहीं था उस वक्त गवणर राज था जगमोहन साब ग और ये लुंण खड़ा था, बीजेपी, बीजेपी की हकूमत थी में, जब कश्मीरी पंडित यहां से चले गए, तो ये क्यों नहीं दिखाते हो आप पिक्चर में फारुक अब्दुल्ला को झा ट दिखाते हो, लेकिन वीविजेपी सिंग के पीछे बीजेपी को क्यों न या नहीं दी, अगर कश्मीरी पंडित मरे हैं, हमें उसका बेहत अफसोस है, नहीं होना चाहिए था, लेकिन क्या कश्मीरी मुसल्मान नहीं मरें, क्या कश्मीरी सर्दार नहीं मरें, अगर यहां लोग घर से निकल गए, बेघर हुए, तो उसमें सब मध़भ के लोग शामिल हैं, मुसल्मानों ने भी अपनी मकाने छोड़के, कश्मीर छोड़के, कुछ तो अभी तक वापस नहीं आए, हमारे सिख भाई बहन, वो भी छोड़के गए, हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन भी छोड़के गए, हमें असबात का अफसोस है, और हम कहते हैं अब, माहौ अब, मुझे लगता है, वो जो लोग ये पिक्चर बना रहे हैं, वो इन लोगों की वापसी चाहते हैं, शायद इस पिक्चर से वो चाहते हैं, कि ये लोग हमेशा के लिए बाहर रहे हैं, लेकिन हमारी जब तक नैश्नल कॉनफरेंस है, हम उस शेर-ई-कश्मीर के को हम दुबारा कायम देखना चाहते हैं, मुबारक है न, आना चाहिए उनको, यहां आके आम लोगों से सुने, तो शायद असलियत का उनको थोड़ा सा पता चल जाएगा, सियासी माहोल तो गरमाया जा रहा है, किस मकसद से गरमाया जा रहा है, वो मैं कह नहीं सकता हूँ, अब हमें तो, जैसे मैंने कहा, हमारी जिम्धारी तो सिर्फ नैशनल कॉन्फरंस तक है, मेरी कोशिश और मेरे साथियों की कोशिश यही रहेगी, कि हम जमात को मद्बूत करें, बाकि वजिर आजम साब यहां आके क्या कहेंगे, क्या करेंगे, या अमिच्छा साब क्या कर वे पुट रहा जो पुट खाइट जो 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 हम पुट एका टाया बत एक ह्या घराओ करी के साम करीन है